Finally dream comes true. उसके पीछे का रीजन है ये सभी प्लास्टिक बैग्स। आपको याद होगा कुछ हफ्तों पहले हमने ये मॉन्स्टर फिश टैंक सेटअप किया था और आपके साथ वीडियो भी शेयर किया था और आपसे पूछा था कि मैं कौन कौन सा मॉन्स्टर fish इस मॉन्स्टर फिश टैंक के अंदर रखूं। तो आप लोगों ने काफ़ी सारा ढेर सारे मॉन्स्टर फिशेस का नाम सजेस्ट किया, तो उनमें से मैं कुछ मॉन्स्टर फिशेस लेकर आया हूँ। और उस वीडियो के अंदर मैंने एक हज़ार लाइक का टारगेट रखा था और आप लोगों को बोला था कि जैसे आप उस टारगेट को पूरा करवा दोगे तो मैं तुरंत ही जाऊंगा गलीफ स्ट्रीट पेट मार्केट और वहां से ढेर सारे मॉन्स्टर फिशेस लेकर आऊंगा। और आप लोगों ने बस कुछ ही दिनों के अंदर एक हज़ार लाइक का टारगेट पूरा करवा दिया। फिर उसके बाद मैंने तुरंत ही टिकट अरेंज किया और मैं चला गया गलीफ स्ट्रीट पेट मार्केट और वहां से मैं ये सभी मॉन्स्टर फिशेस लेकर आया हूँ जो कि इन प्लास्टिक बैग्स के अंदर है। साथ में मैंने कुछ फिल्टर, एयर पंप, हीटर और बैकग्राउंड, जो आपने ब्लैक बैकग्राउंड बोला था, ये डार्क ब्लू ऊपर से है और अंदर से ये फुल ब्लैक है। तो कौन सा सही रहेगा? आप लोगों ने तो बोला था ब्लैक बैकग्राउंड, तो मैं अभी ब्लैक वाला साइड ही यूज़ करूंगा और अगर आप बोलोगे तो मैं ये ब्लू वाला भी बाद में चेंज करके कर दूंगा। और कुछ बाकी की चीज़ें हैं जो कि हम यूज़ करने वाले हैं अपने इस मॉन्स्टर फिश टैंक को पूरा सेटअप करने के लिए। अभी फ़िलहाल मैंने इस जगह को अच्छे से क्लीन किया, काफ़ी सारा सूखा पत्ती वगैरह गिरा हुआ था और इस टैंक के ऊपर काफ़ी सारा सूखा पत्ती गिरा था। साथ ही मैंने यहाँ पर एक एक्वेरियम हीटर भी लगा दिया। इसको लगाए हुए करीब तीन चार घंटा हो गया है। मैं जैसे ही आया था उसी टाइम मैंने यहाँ पर एक्वेरियम हीटर लगा दिया। ये दो सौ वाट का एक्वेरियम हीटर है, अभी भी ये ऑन ही है। साथ में मैंने इस ओर यहाँ पर एक थर्मोमीटर लगाया है। यहाँ पर आप देखिए इस पर अट्ठारह डिग्री सेल्सियस अभी सेट है, मतलब कि इस टैंक का पानी काफ़ी ठंडा है। लेकिन इस हीटर को मैं दो सौ वाट के हीटर को मैंने करीब तीन चार घंटों से चला कर रखा है, फिर भी शायद उस ओर का पानी शायद गर्म हो गया होगा और इस ओर का पानी, क्योंकि ये टैंक काफ़ी बड़ा है तो इस ओर का पानी शायद अभी तक गर्म नहीं हुआ है। और हमारी सभी molly फिशेज, मैंने छः जो molly फिशेज छोड़ा था वो सभी यहाँ पर हैं। इन्होंने अभी तक बेबीज तो नहीं दिया है, लेकिन ये सभी यहाँ पर हैप्पी अच्छी तरह से हैं। तो अब बिना देरी के जल्दी से अपना काम शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले ये एयर पंप और फिल्टर लगाने वाला हूँ अपने इस मॉन्स्टर फिश टैंक के अंदर। साथ ही इस वाले बैकग्राउंड को भी सेट करते हैं और इतना सब कुछ करते करते थोड़ा पानी और गर्म हो जाएगा कुछ देर में। सबसे पहले मैं ये बैकग्राउंड लगाने वाला हूँ। अंदर से ये कुछ इस तरह का है, full dark full black colour का है, बाहर से ये ब्लू कलर का है। दोनों साइड हम यूज कर सकते हैं। अगर बाद में चेंज करना होगा तो मैं ये ब्लू वाला साइड यूज कर लूंगा। ये डार्क ब्लू है इस साइड और इस साइड फुल ब्लैक। मैंने फोर फीट इस टैंक के साइज के हिसाब से ही लिया है। थोड़ा सा हाइट ज़्यादा है लेकिन हम उसको काट कर अलग कर देंगे। लेकिन उससे पहले हमें अपने इस पुराने बैकग्राउंड को यहाँ से हटाना होगा। ये पूरा रंगीन, पूरा पेड़ पौधे से भरा हुआ, लदा हुआ बैकग्राउंड है। मुझे भी ये उतना पसंद नहीं आ रहा था, इसीलिए मैंने आप लोगों से पूछा था कि बैकग्राउंड चेंज करूँ या नहीं। तो सबसे पहले इसे यहाँ से रिमूव करते हैं। ये बैकग्राउंड काफ़ी अच्छी तरह से चिपका हुआ है। इसे निकालने में थोड़ा मेहनत, थोड़ा ज़्यादा समय लगा, लेकिन मैंने किसी तरह इसको हटाकर फिर उसके बाद अपना ब्लैक बैकग्राउंड यहाँ पर लगा दिया। अब आपको ये टैंक कैसा लग रहा है अब बढ़ते हैं अगले स्टेप के ऊपर, यानी अपने फिल्ट्रेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करते हैं। ये बॉडीगार्ड कंपनी का फिल्टर है। मुझे तो इस कंपनी के बारे में ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन जैसा मैंने रिक्वायरमेंट अपना बताया शॉपकीपर को, उस हिसाब से उसने मुझे ये फिल्टर रिकमेंड किया। एक एक करके इसके सभी पार्ट्स को यहाँ पर असेंबल करते हैं। कुछ बॉल्स इसके साथ आए हैं तो उसको भी मैं इसमें फिट कर देता हूँ। इसके बाद मैंने एयर पंप को भी अच्छी तरह से असेंबल कर दिया है। अब इन सभी को टैंक के अंदर सेटअप करते हैं। यहाँ पर मैं इस कॉर्नर में फिल्टर लगाने वाला हूँ और फिल्टर का वायर जो हमने होल करवाया था कवर के अंदर ढेर सारे, उनमें से एक होल के अंदर से मैं वायर निकाल दूंगा जिससे वायर दिखेगा भी नहीं सामने की ओर। इसके बाद मैंने टैंक के दूसरे ओर एयर स्टोन को लगा दिया ताकि उधर भी एयर का फ्लो बना रहे। फिर मैंने फिल्ट्रेशन को ऑन कर दिया और धीरे धीरे करके यहाँ पर जितना भी ये गंदगी molly मछलियों ने किया है ये सारा कुछ ये सक कर लेगा और ये पानी पूरा क्लीन हो जाएगा। और अब देखो हमारे फिल्टर ने तुरंत ही अपना काम करना भी शुरू कर दिया है। तो सारा कुछ असेंबल करने के बाद अब हम इन शानदार लाजवाब मॉन्स्टर फिशेस को एक एक करके यहाँ पर एक्लिमेट करेंगे, लेकिन उससे पहले क्यों ना मैं आपको इन सभी से मिलवा दूँ। ये रहे हमारे पिकॉक बास। मैंने एक पेयर पिकॉक बास लिया है, ये ढाई से तीन इंच के बेबीज हैं। साथ ही मैंने रेड टेल कैटफिश भी लिया है। आप लोगों का काफ़ी डिमांड था कि मैं रेड टेल कैटफिश लाऊं, तो मैंने एक पेयर रेड टेल कैटफिश लिया है। ये भी बेबी साइज के हैं, इनका साइज दो इंच के आसपास का है, बहुत छोटे हैं लेकिन काफ़ी प्यारे भी हैं। इनके पैकेट का ऑक्सीजन थोड़ा सा कम हो गया है। मैं इन सभी का एक एक करके आपको प्राइस भी बताऊंगा, लेकिन अभी नहीं, जब मैं इनको टैंक के अंदर शिफ्ट करूंगा उस समय। और ये रहा, इसका भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड था, हमारा सिल्वर अरोवाना। इसका साइज पाँच इंच के आसपास का है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट खतरनाक एक डायनासोर जैसा दिखने वाला fish, इसका नाम है सिनगल। ये लेपर्ड सिनगल है। ये fish मुझे काफ़ी पसंद है, इसका लुक बिल्कुल एक डायनासोर के जैसा है। आप इसके एक बार फेस को देखिए। आपको ये लेपर्ड सेनेगल fish कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट fish हमारा अभी तक का ये मेरा सबसे एक्सपेंसिव fish है, ये है अल्बाइनो सिल्वर अरवाना। इसका भी साइज पाँच इंच के आसपास का ही है। ये काफ़ी खूबसूरत और बहुत प्यारा fish है। मैं जब इन सभी का पैकेट आपको खोलूंगा तब आपको दिखाऊंगा। ये सभी बहुत खूबसूरत बहुत प्यारे प्यारे हैं। वैसे तो मॉन्स्टर fish काफी खतरनाक दिखती हैं, लेकिन इनका साइज छोटा होने के कारण ये बहुत क्यूट दिख रही हैं। अभी सबसे पहले मैं एक एक करके इनको यहाँ पर एक्लिमेट कर देता हूँ। आधे घंटे के आसपास मैं इनको एक्लिमेट करने वाला हूँ। जब ये यहाँ पर अच्छे से एक्लिमेट हो जाएंगे तो एक एक करके जब मैं इनको शिफ्ट करूंगा तो आपको सामने से मिलवाऊंगा। रेड टेल कैट फिशेस को छुपना काफ़ी पसंद है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर कुछ ये पाइप्स डाल रहा हूँ इस टैंक के अंदर। इसके अंदर वो मछलियाँ काफ़ी अच्छे से छुप सकती हैं, नहीं तो अगर वो बाहर रहेंगे तो वो दूसरे मछलियों के ऊपर अटैक कर सकती हैं। आधा घंटा हो गया है, अब हम एक एक करके अपने इन सभी मॉन्स्टर फिशेस को यहाँ पर रिलीज करते हैं। पिकॉक बास का कलर भी अब आने लगा है। जब मैं इनको लेकर आया तो ब्लैक शेड इनके बॉडी के ऊपर नहीं था। बाकी सभी मॉन्स्टर्स भी रिलैक्स्ड हैं और यहाँ पर अच्छे से एक्लिमेट हो गए हैं। इसके अलावा जो मैंने यहाँ पर एक्वेरियम हीटर लगाया था 200 वाट का, ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। इसके अंदर करंट तो आ रहा है लेकिन ये पानी को हीट नहीं कर रहा है, इसीलिए मुझे मेरा पुराना 100 वाट का एक्वेरियम हीटर लगाना पड़ा।
ये 100 वाट का एक्वेरियम हीटर है तो इसको पानी गर्म करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा। 200 वाट वाला बढ़िया रहता तो वो अच्छे से वर्क करता है यहाँ पर, पर अब क्या कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस 200 वाट के एक्वेरियम हीटर को मैं यहाँ से निकाल देता हूँ, बाद में इसको चेक करूँगा, अगर ठीक हो पाए तो इसको यूज़ कर लूँगा फिर से। तो मॉन्स्टर फिशेज रिलीज करने से पहले मैं स्ट्रेस हिल सोल्यूशन इस टैंक के अंदर डालने वाला हूँ। ये केमिकल सोल्यूशन होता है। अगर आपकी नई मछली कोने में जाकर बैठ रही है, डर रही है, या फिर उसका कलर बहुत फेड हो गया है, वो ब्लैक पूरा हो गई है, तो इस स्ट्रेस हिल सोल्यूशन को यूज़ करना सही रहता है। ये आपकी मॉन्स्टर फिशेस को या फिर अगर आपकी कोई दूसरी मछली है उसे भी स्ट्रेस में जाने से रोकता है। ज़्यादातर तो मॉन्स्टर फिशेस के साथ ही होता है, वो नए जगह पर एडजस्ट जल्दी नहीं हो पाते हैं। स्ट्रेस हिल के साथ मैंने एंटी क्लोरीन भी इस टैंक के अंदर डाल दिया है। वैसे तो इसका पानी पूरा डीक्लोरिनेटेड है, फिर भी मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए मैंने थोड़ा सा एंटी क्लोरीन भी इस टैंक के अंदर डाल दिया। फिर अच्छे से पानी को चला दिया ताकि दोनों सोल्यूशन, दोनों लिक्विड पानी के अंदर अच्छे से घुल जाए। और अब एक एक करके इन सभी पैकेट्स को खोलते हैं और अपनी सभी मॉन्स्टर फिशेस को एक एक करके रिलीज करते हैं। साथ ही मैं आपको इनका प्राइस भी बता देता हूँ। ये रहे हमारे दो पिकॉक बास, ये मुझे पड़े हैं 150 ईच, यानी 300 का ये पेयर मुझे पड़ा है। और जब मैंने भैया को डिस्काउंट के लिए बोला तो उन्होंने मुझे ये एक पेयर पिकॉक बास 290 का दिया। ये 2.5 इंच के पिकॉक बास है, बेबी साइज के ये पिकॉक बास है। क्या आप बिलीव कर सकते हो ये एक छोटी सी मछली कुछ टाइम बाद एक मॉन्स्टर fish, बहुत बड़ी fish के अंदर बदल जाने वाली है। अब ज़्यादा देर नहीं करते हैं, इस पिकॉक बास को यहाँ पर रिलीज कर देते हैं। ये धीरे से नीचे की ओर चला गया और मॉलीज के ग्रुप में शामिल हो गया। आप एक बार कंपेयर करो इन मॉलीज का साइज और इस पिकॉक बास के बेबी का साइज, दोनों बिल्कुल एक जैसे ही लग रहे हैं। लग रहा है कि ये भी एक molly fish है, पिकॉक बास बिल्कुल एक molly fish की तरह लग रहा है। तो अब इसके दूसरे पार्टनर को भी यहाँ पर रिलीज कर देते हैं। ये रहा हमारा दूसरा पिकॉक बास, ये भी सेम साइज का ही है और ये भी गया अपने इस नए घर के अंदर, अपने दूसरे साथी के पास जल्दी ही ये चला जाएगा। तो अब अगले पैकेट को खोल के नेक्स्ट मॉन्स्टर fish को बाहर निकालते हैं। इस पैकेट के अंदर है हमारी रेड टेल कैट fish. इस पैकेट का थोड़ा सा ऑक्सीजन पता नहीं कैसे कम हो गया है, लेकिन हमारी दोनों रेड टेल कैट fish काफ़ी हेल्दी हैं। यहाँ पर आपको दोनों ये क्यूट क्यूट सी प्यारी प्यारी रेड टेल कैट फिशेस दिख रही होंगी। ये भी अभी बेबी साइज की हैं, लेकिन ये बहुत जल्द ही फास्ट और तेज़ी से ग्रो होती हैं। मैं एक बार आपको इन्हें हाथ में लेकर दिखाता हूँ इनका साइज़ कैसा है। ये बहुत छोटी है, हमारा जो पिकॉक बास था उससे भी ये छोटी है। एक बार मैं इनको हाथ में लेता हूँ, ये बहुत स्लिपरी होती है और बहुत तेज़ी से भाग जाती हैं। आप एक बार इनका साइज़ देखो इस रेड टेल कैट fish का, इसका साइज़ तो 2 इंच के आसपास का ही है। इसके हेड के अलावा तो इसका बॉडी तो पूरा पतला सा है। तो इस रेड टेल कैट fish को यहाँ पर शिफ्ट करते हैं। ये गई हमारी first red tail cat fish इस मॉन्स्टर फिश टैंक के अंदर। सीधा ही ये भागते हुए इस कॉर्नर में यहाँ पर आकर छुप गई है, <laughs> स्टिकर के पीछे छुपने का कोशिश कर रही है। अब इस दूसरे रेड टेल कैट fish को भी यहाँ पर जल्दी से रिलीज कर देते हैं। ये एक pair red tail cat fish मुझे 400 का पड़ा। साइज़ के हिसाब से इनका प्राइस ठीक है। वैसे तो मैं एक ही रेड टेल कैटफिश लेने वाला था, लेकिन बड़ी रेड टेल कैटफिश का प्राइस ज़्यादा था और मेरे बाकी सभी मॉन्स्टर फिशेस के साइज़ के कंपैरिजन में वो काफ़ी बड़ी थी, तो इसीलिए मैंने ये छोटे वाले रेड टेल कैटफिश ले लिया। इनका साइज़ तो इन molly फिशेस से भी थोड़ा छोटा ही मुझे लग रहा है। अब अपने नेक्स्ट मॉन्स्टर fish को यहाँ पर इस पैकेट से बाहर निकालते हैं। इस वाले पैकेट के अंदर है सिल्वर अरोवाना। काफ़ी सारे लोगों का डिमांड था कि मैं सिल्वर अरोवाना लाऊं और फाइनली मैंने सिल्वर अरोवाना लेकर आ गया है। ये काफ़ी फास्ट और बहुत तेज़ भाग रही है। इसका साइज़ बाकी सभी जितने भी मॉन्स्टर फिशेस अभी तक मैंने रिलीज़ किया उनसे काफ़ी बड़ा है। ये पाँच इंच के आसपास की सिल्वर अरवाना है। इस साइज़ की सिल्वर अरवाना Galliff Street के अंदर काफ़ी सारे सेलर सेल कर रहे थे, लेकिन कोई ग्यारह सौ में, कोई नौ सौ के अंदर, कोई सात सौ का सेल कर रहा था। लेकिन जिस सेलर के पास मैं गया वो तो शुरुआत में नौ सौ का इसे बता रहे थे, नौ सौ इसका प्राइस उन्होंने रखा था, लेकिन मैंने थोड़ा डिस्काउंट करवाया और थोड़ा उनसे मेरा बॉन्डिंग भी अच्छा है क्योंकि मैंने उनके पास से काफ़ी बार फिशेज लिया है, तो उन्होंने मुझे ये सिल्वर अरवाना छः सौ का दिया है। क्या मैंने सिल्वर अरवाना के लिए छः सौ ठीक पे किया है? आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो अब नेक्स्ट पैकेट को खोलते हैं। इसके अंदर है एक और अरवाना, लेकिन ये है अल्बाइनो सिल्वर अरवाना। ये मेरा अभी तक का सबसे एक्सपेंसिव fish है। इसका साइज भी पाँच इंच के आसपास का ही है, सेम सिल्वर अरवाना के साइज के बराबर। वैसे तो ये दिखता बिल्कुल सिल्वर अरवाना के जैसा ही है, लेकिन इसका कलर जो कि वाइट है, येलोइश थोड़ा शेड है, जिसके कारण ये और खूबसूरत और भी प्यारा लग रहा है। ये अल्बाइनो और नॉर्मल सिल्वर अरवाना मैंने दोनों एक ही सेलर के पास से लिया है। ये बहुत फास्ट और एक्टिव है। आप मेरे हाथ में देखिए, ये पकड़ ही में ही नहीं आ रही है। इनको हाथ में लेने का मकसद इन मछलियों को परेशान करना नहीं है। मैं जस्ट आपको अपने हाथ से इनका साइज कंपैरिजन कर कर दिखा रहा हूँ, इसीलिए मैं इनको नेट से नहीं अपने हाथ से ही शिफ्ट कर रहा हूँ, और वो भी बिल्कुल जेंटली, ताकि इनको कोई स्ट्रेस कोई प्रॉब्लम ना हो। और अब इस अल्बाइनो अरवाना को भी यहाँ पर जल्दी से रिलीज़ करते हैं। इस अल्बाइनो सिल्वर अरवाना के लिए मैंने थ्री थाउजेंड पे किया है, तीन हज़ार का ये मुझे अकेला एक ये fish पड़ा है, लेकिन इसके क्वालिटी के हिसाब से इसका प्राइस वर्थ it है। Galliff Street के अंदर बहुत सारे सेलर्स थे जो कि सेम साइज का ही अल्बाइनो सिल्वर अरवाना चार हज़ार, पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार का भी सेल कर रहे थे। और ये क्या हमारे इस सिल्वर अरवाना को क्या हो गया, ये पूरा नीचे बॉटम में जाकर लेट चुका है। शायद इसे थोड़ा सा स्ट्रेस हो गया है जिसके कारण ये बॉटम में जाकर इस तरह पड़ा हुआ है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फाइनल fish के ऊपर। ये fish मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं काफ़ी समय से इस तरह का fish ढूंढ रहा था। बिल्कुल ये डायनासोर के जैसा दिखने वाला fish है, जिस तरह की समुद्र में पहले के टाइम में डायनासोर वाली मछलियाँ रहती थी, उस टाइप का इसका पूरा बॉडी का स्ट्रक्चर है। और इसके चार लेग्स जैसे पैर जैसे फिन्स हैं जो कि इसे और भी डायनासोर जैसा लुक दे रहा है। अल्बाइनो सिनिकल भी मिल रहा था Galliff Street के अंदर, लेकिन उनका ब्यूटी इसके जैसा नहीं था। ये लेपर्ड सिनिकल बहुत अलग और बहुत ही शानदार दिख रहा है। आपको ये सिनिकल fish कैसा लग रहा है जरूर कमेंट करके बताइएगा। मुझे तो ये लेपर्ड सिनिकल बहुत पसंद आया। मार्केट के अंदर और भी टाइप के सिनिकल्स थे जो कि चार सौ, पाँच सौ, छह सौ के अंदर मिल रहे थे, लेकिन मुझे ये लेपर्ड सिनिकल इतना ज़्यादा पसंद आया कि मैंने दूसरे सिनिकल फिशेस के डबल प्राइस से भी ज़्यादा पे करके इसे अपने घर पे लाया है। ये लेपर्ड सिनिकल मुझे तेरह सौ का पड़ा।
ये fish बहुत ज़्यादा स्लिपरी है, रेड टेल कैट से भी मुझे ये ज़्यादा स्लिपरी लग रहा है, बिल्कुल भी ये हाथ में नहीं आ रहा है। फिर भी मैं किसी तरह इसे पकड़ने का कोशिश करता हूँ। इसका भी साइज़ पाँच छः इंच के आसपास का ही है, बिल्कुल सिल्वर अरवाना के साइज़ के बराबर का। तो अब अपने इस लेपर्ड सिनेगल को भी यहाँ पर जल्दी से रिलीज़ करते हैं। ये भी चला गया बॉटम में नीचे की ओर। ये लेपर्ड सिनेगल नॉक्टर्नल फिशेज होते हैं, मतलब कि ये रात के समय ज़्यादा एक्टिव रहती हैं, दिन में इनको छुपना ज़्यादा पसंद है, इसीलिए शायद ये फिल्टर के पीछे चला गया। तो इतने ही मॉन्स्टर फिशेज मैं गलीफ स्ट्रीट से लेकर आया हूँ। अब इस कवर को भी बंद कर देते हैं ताकि हमारी मॉन्स्टर फिशेज जंप ना करें। आपको ये सभी मॉन्स्टर फिशेज कैसी लगी, अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारा सिल्वर अरवाना अभी तो थोड़ा स्ट्रेस में है, यहाँ पर बॉटम में ही ये लेटा हुआ है, तो थोड़ा टाइम लगेगा इसको स्ट्रेस से बाहर आने में। बाकी सभी मॉन्स्टर फिशेज बिल्कुल हेल्दी हैं और काफ़ी अच्छे से यहाँ पर घूम फिर रही हैं। यहाँ पर आपको ये दोनों पिकॉक बास भी दिख रहे होंगे, ये भी यहाँ पर अच्छे से घूम फिर रहे हैं। और हमारे दोनों रेड टेल कैट फिशेज जो कि उस कोने में वहाँ पर पीछे की ओर हैं, और हमारा सिनेगल fish यहाँ पर फिल्टर के नीचे बैठा हुआ है। ये सभी बेबी साइज की मॉन्स्टर फिशेज है, तो इनको एक दूसरे के साथ इस टैंक को शेयर करने में और धीरे-धीरे ग्रो जैसे ये होंगे तो ये एक दूसरे के साथ अच्छे से एडजस्ट हो जाएंगे। आपका क्या ख्याल है जरूर कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और बहुत बार ऐसा होता है कि मॉन्स्टर फिशेज जब हम अपने घर पे लाते हैं तो वो फीडिंग एक्सेप्ट नहीं करते हैं, वो खाना नहीं खाते हैं और धीरे-धीरे करके काफ़ी सारे लोगों के मॉन्स्टर फिशेज मर जाते हैं। तो अगर आप मेरे इन सभी मॉन्स्टर फिशेज का फीडिंग वीडियो देखना चाहते हो और इस सिल्वर अरवाना का अपडेट देखना चाहते हो, क्या ये सर्वाइव किया या फिर ये इसी तरह रहा, तो उसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.